Assalamualaikum friends, welcome to my channel Friends, आज की recipe snacks की है, चले recipe स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मैंने चावन का आठा लिया है, 1 cup इसमें मैं पेसन डालूँगी, 1 by 4 cup नमक, 1 teaspoon इसमें 2 tablespoon जाएगा, आम, आठा, कोई भी ले लें, आप चाहे डाल लें, आप इसमें मैला डाल लें, चाहे चकी काटा डाल लें half teaspoon मैंने इसमें डाला है, baking powder इसे अच्छे से mix कर लेंगे अब मैंने एक बड़ा बाउल लिया है, उसके अंदर मैं डालूँगी, 2 cup पानी के आप इस पानी में मैं मिक्चर को डाल दूगी, जो हमने बना के रखा था और इसको अच्छे तरीके से mix करना है प्रापर तरीके से mix करना है अब मैंने एक पैन लिया है, उसके अंदर इस मिक्चर को डाल देंगे अब इस पैन को मैं चूले पे रखूंगी और इसको बिल्कुल लो फ्लेम पे हमने कुप करने है आइसा इसा ये मिक्चर जो है वो थिक होना शुरू हो जाएगा बहुत इहत्यास से और आइसा इसको हम पकाएंगे फ्रेंट्स ये बहुत ही मज़े की है और हेल्दी स्नेक्स है होफुली कि आपको ये रसेपी बहुत पसंद आएगी ये देखे अब आइसा इसा ये थिक होना शुरू हो गया जब ये थिक होना शुरू हो तो मसलसल हमने स्पून को हलाना है अच्छे देके से मिक्स करते जाएंगे ताकि गुठनिया नाम बने इसकी मैंने कुशिश किये कि स्किप मत करूँ ताकि आपको प्रॉपर पता चलता जाएगी ये कैसे हमने इसको थिक करना है जैसे जैसे मैं हलाती जाओंगी और ये थिक होता जाएगा अब मैं इसके अंदर डालूँगी वान टेबल स्पून बटर बटर को अच्छे तरीके से मिक्स करना है मैंने होमेड ही बटर यूज किया है बटर डालने के बाद जब हम अच्छे से मिक्स करेंगे तो ये फिर नीचे भी नहीं लगेगा ये प्रॉपर एक फॉर्म में आ जाएगा अब मैं फ्लेम को आफ कर दूँगी इसको कूल होने देंगे फ्रैंट्स, मैं आपको बहुत से टिप्स और ट्रिक्स बताऊँगी ये कैसे ये आपके पर्फर्ट किसम के स्नैक्स बने गे अब मैं इसको धाम दिया है, कुछ देए धाम के रख देंगे उसके बाद पर मैंने इसको एक बाउल में नकाल दिया है अब ये बलकुर रूम टमप्रेचर पर आगे है कुछ तरह इसको रस्ट पर छोड़ दें रिलेक्स हो जाएं आप अपने घर के काम कर सकते हैं उसके बाद मैं इसके अंदर डालूंगी वन टेबर स्पून कॉन फ्लॉर रूम टमप्रेचर पर जब आएगा तब हम इसके अंदर कॉन फ्लॉर डालेंगी उससे पहले मट डालिएगा अब मैंने इसमे कुछ रोज मेरी लीव्स डाले हैं आप थाइम भी डाल सकते हैं इवन के आप इसमें कॉरियंडर लीव्स भी डाल सकते हैं इसके अलावा मैंने इसमें चीली फ्लेक्स टाले हैं हाफ टी स्पून के क्रीब आप्शनल है आप डालना चाहें तो डालनें अदर्वाइस बेशक्त ना डाले अब मैंने इसे कुछ दिर दोबारा से रस्ट दिया था इवन के मैंने अगर देखा जा तो मैंने इसको कमस कम दो तीन गिंटे का रस्ट दिया मैं दर्म्यान में बीजी हो गई थी तो मैंने काफी टाइम के बाद मैंने इनको बनाना शुरू किया आप ऐसे बनाकर फ्रिज में भी रख सकते हैं क्यूंकि मैंने बनाकर फ्रिज में ही रख दिये थे फिर काफी टाइम के बाद मैंने इनको कुप करना शुरू किया जो हम आयल लेंगे फ्राइ करने के लिए बहुत ज़्यदा हाट नहीं होना चाहिए और जब गरम हो चाहेगा तो हम उसकी उसको दुबारा से लो फ्लेम पे कर देंगे और कमसकम तीन से चार मिन के बाद हम इसको हलाना शुरू करेंगे अगर आप एक दम से हलाएंगे तो ये खराब हो चाहेंगे मैंने इनको कुरकुरे शेप में बनाया है क्योंकि बच्चे लाइक करते हैं आप अपनी मर्दी से कोई भी शेप दे सकते हैं ये एक हेल्दी स्नेक्स हैं बच्चे बहुत लाइक करते हैं आप कोई भी शेप में बना सकते हैं ये बन के बना कर फिच में रख लें, मॉर्निंग में बच्चों को दे सकते हैं, गुर्डन होने पे इन्हें नकाल लें, ये बहुत मज़े क्या क्रंची बने हैं, फ्रेंड्स जो मेरे चैनल पर नए हैं, तो प्लीज सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कॉमेंट करें, अब इसके उपर मसाला डालेंगे, जो मसाला है वो मैंने जो चिकन पाउडर होता है, उसे और चाट मसाला उन दोनों को मिक्स करके एक मैजिक पाउडर बनाया है, आप इस पे डालें, बहुत मज़े का लगे का आपको, अच्छे तरीके से स्प्रिंकल करेंगे, और म थोड़ी से ट्रिक्स हैं, अगर वो एक बार समझ आ जाए, तो होफुली के आपको यह बहुत इजी लगेंगे, यह देखें, अंदर से भी बहुत मज़े के हैं, क्रंची भी हैं, जब हम आम टिपिकल स्नेक्स खाका के बच्चे बड़े बोर हो चाते हैं, तो कुछ चेंज खाने को दिख चाता है, तो आप यह बना कर दें, होफुली के बच्चे बड़े सब बहुत शौक से खाएंगे, फ्रेंड्स, वोट माई चैनल, होफुली कि आपको यह रेसिपी बसंद आएगी, हेल्दी खाएं, हेल्दी रहें, अपना और अपनी फैमली का ख्याल रखें अला हफिज, थैंक्स वर वाचिंग